कल हाई वोल्टेज ड्रामे के बाद जम्मू कश्मीर विधानसभा को भंग कर दिया गया।
जम्मू कश्मीर में राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने विधानसभा भंग कर जल्द चुनाव का रास्ता साफ कर दिया है। यानी घाटी में पीडीपी, नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस गठबंधन की पहल को भी बड़ा झटका लगा है। राज्यपाल ने अपने आदेश में विधानसभा भंग करने के पीछे चार प्रमुख कारण बताए हैं। विरोधी राजनीतिक विचारधारा वाले दलों के गठबंधन से स्थायी सरकार बनने के आसार कम है। सरकार बनाने के लिए विधायकों की खरीद फरोख्त की आशंका है। खंडित जनादेश से स्थायी सरकार बनाना संभव नहीं है। ऐसी पार्टियों का साथ आना जिम्मेदार सरकार बनाने के बजाय सत्ता हासिल करने का प्रयास है। जम्मू कश्मीर की नाजुक सुरक्षा व्यवस्था के मद्देनजर सुरक्षा बलों के लिए स्थायी और सहयोगात्मक माहौल की जरूरत है। इसी साल जून में जम्मू कश्मीर में पीडीपी और बीजेपी के गठबंधन सरकार से बीजेपी ने समर्थन वापस ले लिया था, जिसके बाद से घाटी में राज्यपाल शासन चल रहा था।
और विधानसभा भंग होने से पहले जम्मू कश्मीर में पीडीपी ने नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के साथ मिलकर सरकार बनाने का दावा भी पेश किया था।
जम्मू कश्मीर में कल राज्यपाल के विधानसभा भंग करने के फैसले से पहले दिन भर नए गठबंधन की सरकार बनने की सुगबुगाहट चल रही थी। पीडीपी प्रमुख mehbooba मुफ्ती ने राज्यपाल को लिखी चिट्ठी में नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के समर्थन के साथ छप्पन विधायक होने का दावा किया, लेकिन राज्यपाल सत्यपाल मलिक के फैसले के बाद गठबंधन को बड़ा झटका लगा है और नेशनल कॉन्फ्रेंस ने इस फैसले को अलोकतांत्रिक बताया है।
सेंटर की हिदायत पर जो गवर्नर ने किया अनडेमोक्रेटिक है।
वहीं बीजेपी ने पीडीपी, एनसी और कांग्रेस गठबंधन के पीछे की ताकत पाकिस्तान को बताया है।
जिस प्रकार से राजनीतिक परिस्थितियां बनी थी तो ये दल किसी पाकिस्तान के और I S I के इशारे पर सरकार बनाने का दावा कर रहे थे।
जम्मू कश्मीर में विधानसभा का समीकरण कुछ इस तरह से था। पीडीपी अट्ठाईस, बीजेपी पच्चीस, नेशनल कॉन्फ्रेंस पंद्रह और कांग्रेस के बारह विधायक। वहीं पीपल्स कांग्रेस के नेता सजाद लोन ने बीजेपी और अठारह विधायकों के समर्थन होने का दावा कर राज्यपाल के सचिव को व्हाट्सएप पर मैसेज भी भेजा था, लेकिन रात होते होते सारे दावे धरे के धरे रह गए और विधानसभा भंग हो गई।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।